हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushal classes। तो देखिए, आज हम class 12 के एलिमेंट बुक में से चैप्टर नंबर 9 जो कि इंडेफिनिट इंटीग्रल का चैप्टर है कि फिफ्थ एक्सरसाइज को कंप्लीट करने वाले हैं। आज हम थर्ड क्वेश्चन कर देंगे। होपफुली आपको पहले की एक्सरसाइज और क्वेश्चन जो है समझ आए होंगे। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट रहा है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं या टेलीग्राम ग्रुप में अपनी प्रॉब्लम को शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए हम थर्ड क्वेश्चन शुरू करते हैं। ओके, सो अब थर्ड क्वेश्चन देखिए। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, <clears throat> मैं फर्स्ट पार्ट लेकर चलता हूँ। देखिए, अब हम सब्सटीट्यूशन यहाँ पर नोटिस नहीं कर पाएंगे। भाई कहने को तो ऊपर जो है वो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव है और नीचे एक जगह एक्स स्क्वायर है, यहाँ तो एक्स स्क्वायर नहीं है ना, तो हम क्या कर सकते हैं, अगर टी मान भी लिया तो ये डी एक्स के मल्टीपल में थोड़ी है जो ख़त्म हो जाएगा। तो अब यहाँ क्या करें, अब एक नया तरीका हम यहाँ पे सीखने वाले हैं जिसमें हम फिर से कुछ ना कुछ चेंजेस करके वैसा सा ही पैटर्न बनाने की कोशिश करेंगे, या तो ऊपर वाले क्वेश्चन जैसा या आगे जो अब तक हम करते आए हैं बिल्कुल वैसे ही। तो देखिए करेंगे क्या, अभी के लिए फर्स्ट पार्ट में मैं यहाँ पर आपको पहले तो जो बुक में आपको स्टेप बाय स्टेप बताया गया है वो करेंगे, ठीक है। लेकिन फिर मैं उसी को अपना जैसे जुगाड़ू सिस्टम जो बोलते हैं उसके अकॉर्डिंग करेंगे और मार्क्स फुल्ली मिलने हैं, ये मत सोचिए कि भाई मार्क्स में कुछ कमी हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए, जब भी आपके पास न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में ऐसे कुछ पॉलिनोमियल सिचुएशन है, ठीक है, और ऊपर की डिग्री नीचे वाली की डिग्री से छोटी है, एक स्टेप छोटी है, यहाँ दो डिग्री है और ऊपर एक डिग्री है, है ना, तो एक ही स्टेप छोटी है। तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करोगे, न्यूमरेटर को आप लेट करोगे, ठीक है। हमें न्यूमरेटर को कुछ मॉडिफाई करना है। कैसे मॉडिफाई करना है, ए टाइम्स मल्टीपल जो है वो हम क्या रखेंगे, डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव, ठीक है, एंड प्लस बी। तो ये कैसा बन जाएगा, x as it is, a, ये देखिए एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स, फिर एक्स का डेरिवेटिव वन और वन का डेरिवेटिव जीरो एंड then B. अब हम यहाँ से ये करेंगे कि ब्रैकेट कर देते हैं ओपन, तो ये बन गया two a x plus a plus b. अब हम यहाँ पर कंपेयरिंग का काम करेंगे, कंपेयरिंग both sides. तो अब क्या कंपेयर करना है, देखिए x का कोफिशिएंट राइट हैंड साइड में टू ए है, है ना, और जबकि लेफ्ट हैंड साइड में x का कोफिशिएंट वन है। तो यानी कि हम कंपेयर करके टू ए को वन के इक्वल लिख सकते हैं। तो यहाँ से हम नोटिस करेंगे कि a की वैल्यू कितनी आ रही है, one by two, and constant term right hand side में क्या है, a प्लस बी है, और लेफ्ट हैंड साइड में कांस्टेंट टर्म क्या है, जब कुछ नंबर यानी कांस्टेंट टर्म नज़र नहीं आ रही दैट मीन्स कि वहाँ कांस्टेंट टर्म जीरो है, है ना। तो यहाँ से हम b की वैल्यू निकालें तो किसके इक्वल आ जाएगी, minus a. That means b किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस वन बाई टू, क्योंकि ए वन बाई टू है तो उसका negative time minus one by two. तो देखिए b हमारी ये निकली है, ठीक है, a अपने पास ये आया है। तो अब हम x को वापस अब कैसा लिख सकते हैं, देखिए x को हमें कुछ ऐसे स्ट्रक्चर में रखना है, इसको नहीं लेके चलेंगे, इसको तो हम मॉडिफाई कर चुके हैं, है ना, तो इस वजह से हम इस स्ट्रक्चर को लेकर चलेंगे। तो x को लिखा जा सकता है, देखिए a, a की जगह मैं a की वैल्यू रख रहा हूँ वन बाई टू, ठीक है, देन उसके मल्टीपल में ब्रैकेट में देखिए क्या है, two x plus one and then plus b, b की जगह b की वैल्यू रखे तो क्या है, माइनस वन बाई टू। यानी कि हम x को कुछ ऐसा लिख सकते हैं। ये जान करके ये जो प्रोसेस की गई है उससे फ़ायदा क्या हुआ, उससे फ़ायदा ये हुआ कि ये देखिए जो न्यूमरेटर है वो न्यूमरेटर हमारा कुछ ऐसा बन गया, x की जगह हम ऐसा लिख सकते हैं, है ना। ये हम डायरेक्टली तो फ़िलहाल नहीं सोच सकते थे, देखिए। और इससे फ़ायदा ये हुआ कि जब हम एक टर्म के साथ सेपरेट करेंगे डिनोमिनेटर को, ये देखिए x square plus x plus one d x और फिर माइनस इस वन बाई टू के साथ अलग सेपरेट कर दिया, है ना, one upon x square plus x plus one d x. तो इससे ये देखिए ये फ़ायदा हुआ कि इधर तो पहले दो क्वेश्चंस की तरह हमारा स्ट्रक्चर बन गया, हमें कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगाना है, है ना। और इधर क्या होगा, इधर एक्चुअल में देखिए ध्यान से डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव आ गया ऊपर, और इसको हम डायरेक्टली लॉग में लिख सकते हैं, है ना। तो अब ये देखिए सिर्फ x को इस तरीके से लिखने का जो तरीका है वो ये किया गया है, जबकि हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं। देखिए मैं इस आई को दोबारा लेकर चल रहा हूँ, मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। एक्स स्क्वायर, अगर आप जुगाड़ करना सीख गए तो आपको ये प्रोसेस नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है।
देखिए आपको ये देखना है कि नीचे का डेरिवेटिव क्या है। आप नीचे का डेरिवेटिव रफ में तैयार कर लीजिए, जैसे कि आ रहा है नीचे का derivative two x plus one, तो यूँ समझिए वो डेरिवेटिव आपको यहाँ बनाना है। क्लियर? अब वो डेरिवेटिव बनाने के लिए हमने नोटिस किया अभी तक सिर्फ x मैच कर रहा है, लेकिन यहाँ x के साथ टू है और यहाँ x के साथ कुछ नहीं है फ़िलहाल, यानी कि वन है, है ना। तो ऐसे सिचुएशन में अब कई बच्चे क्या गलती करते हैं कि वो इसको एक और x दे देते हैं, ऐड कर देते हैं और सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। हमें कभी भी वेरिएबल को ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। हमें उसके कोफिशिएंट को बनाना है वैसा। तो देखिए x के मल्टीपल में क्योंकि टू है तो हम क्या करेंगे, इसको दो से मल्टीप्लाई किया तो दो से डिवाइड भी कर दिया। हालांकि ये स्टेप हमारा नेक्स्ट होना चाहिए था, है ना, क्योंकि फर्स्ट तो हमारा क्या होता है, क्वेश्चन होता है। तो हमने दो से मल्टीप्लाई किया, दो से साथ साथ डिवाइड भी कर दिया, ठीक है। समझ रहे हैं ना क्यों किया है, क्योंकि हमें नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर बनाना है, ठीक है। तो देखिए अब हमारा ये टू एक्स बन गया, लेकिन अब इसके प्लस में वन भी है, है ना। तो अब उसके लिए क्या करें, अब ये प्लस में है, मैंने वेरिएबल के लिए प्लस माइनस करने से मना किया था, नंबर्स के लिए नहीं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको एक दे भी देंगे और वापस छीन भी लेंगे। क्लियर? तो ये देखिए x square plus x plus one and d x. अब सिंपली आपको क्या करना है, जब आपका ऊपर डेरिवेटिव तैयार हो जाए, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बचेगा, बचने दो, नो प्रॉब्लम, ठीक है, उससे नहीं घबराना है, ओके। तो अब हम क्या करेंगे, इस डेरिवेटिव के नीचे डिनोमिनेटर को अलग कर देंगे, ये देखिए, और फिर माइनस के साथ अलग कर देंगे। अभी जो वन बाई टू है वो तो पूरे के साथ था, तो दोनों के साथ जाएगा, है ना। तो ये one upon x square plus x plus one d x. तो देखिए कहाँ ये काम हमारा इससे दो स्टेप में हो रहा है और कहाँ हमें इतने स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे जब जाकर हम एक्चुअल में ये देखिए ये वाला स्ट्रक्चर बना पाएंगे। तो इट्स कम्प्लीटली ऑन यू. हालांकि मैं आपको प्रैक्टिस जो करवाऊंगा वो प्रैक्टिस इस तरीके पे करवाऊंगा ताकि आपको ये चीज़ें आ जाए और आपका मैं चाहता हूँ एग्ज़ाम में टाइम बचे बेसिकली, ठीक है। तो चलिए हम ऑलरेडी इस स्टेज पर तो आ चुके हैं, तो अब इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए जब भी हमारे पास, मैं एक लिख देता हूँ पैटर्न कि अगर एक फंक्शन हो नीचे और उसका डेरिवेटिव डी एक्स के मल्टीपल में हो, बात डेरिवेटिव डी एक्स के मल्टीपल की है, ठीक है, डी एक्स न्यूमरेटर में आने की बात नहीं है इसके डेरिवेटिव को। तो ऐसे सिचुएशन में इसका डायरेक्ट integration हम कर सकते हैं। कैसे, लॉग ऑफ दिस फंक्शन, ये जो भी फंक्शन है यानी कि एफ एक्स, ठीक है, एंड प्लस सी। तो देखिए सेम स्ट्रक्चर हमारे पास यहाँ है, ये देखिए ये हमारा फंक्शन है और ये हमारा देखिए डेरिवेटिव है। तो फंक्शन डिनोमिनेटर में है ना, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, लॉग ऑफ दिस फंक्शन। तो मैंने जिसकी हेल्प ली उसको मैंने देखो मेंशन भी कर दिया है ना। अब इसमें जब तक हम कंप्लीट स्क्वायर मेथड नहीं लगा लेते हैं तब तक हम इसका integration नहीं कर सकते। तो हमने दो में से किसी एक का integration कर दिया, दूसरा अभी रहता है, ठीक है। सो देखिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऑलरेडी वन है, तो एक्स का कोफिशिएंट वन है तो उसका क्या करना है, हाफ का स्क्वायर हमें ऐड करना है पहले, फिर सब्ट्रैक्ट करना है और लास्ट में कांस्टेंट जो है वो हमने एज इट इज़ लिख दिया, ठीक है। सो जब तक इसका integration नहीं हो जाता है हमें ये वाला पोर्शन जो है वो एज इट इज़ बार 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 लिखना पड़ेगा। तो फ़िलहाल मैं ऐसे कर रहा हूँ थोड़ा टाइम बचाने के लिए, ठीक है, लेकिन हमें एग्ज़ाम में नोटबुक में कन पूरा लिखना पड़ता है। तो देखिए क्या बन जाएगा, x and one by two के बीच में क्या जाएगा, टू ए बी वाली टर्म पॉजिटिव है होल स्क्वायर, और वन फोर्थ और वन को आपस में सब्ट्रैक्ट करें तो हमारे पास क्या बच रहा है, थ्री फोर्थ बच रहा है, है ना, ऊपर वन है डी एक्स है। फिर से वन बाई टू ये टर्म है ही हमारे पास। अब ये देखिए हम थ्री बाई फोर को किसका स्क्वायर लिख सकते हैं, हम थ्री बाई फोर को रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, है ना। तो अब ये किसका पैटर्न बन गया, ये हमारे पास पैटर्न बन गया है, बताइए कमेंट करके बताइए जब तक मैं ये लिख लेता हूँ, ठीक है। ये बन गया हमारे पास टेन इनवर्स का, जो कि किसके इक्वल होता है, वन अपॉन ए, ए क्या हो जाएगा root three by two, by ऊपर चला जाएगा, है ना, and tan inverse variable part upon constant part, है ना, प्लस सी। तो इधर टू से टू कैंसिल, इसको लिटिल बिट हम क्या कर लेते हैं सिंप्लीफाई, सिर्फ टेन इनवर्स का जो हमारे पास वैल्यू है उस वैल्यू को, और कुछ नहीं, बाकी तो सब कुछ एज इट इज़ ही रह सकता है। तो देखिए न्यूमरेटर का जब हम एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना जाएगा टू, तो वो एक्स से मल्टीप्लाई होगा टू एक्स और प्लस वन है, और डिनोमिनेटर में भी डिनोमिनेटर टू है तो ये दोनों आपस में कट गए, हमारे पास सिर्फ ये बच गया, ये आ गया हमारा फर्स्ट पार्ट का आंसर।
क्लियर? चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। तो इस बार सेकंड पार्ट पर हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, फर्स्ट पार्ट में हमने काफ़ी डिटेल में कर लिया है। तो देखिए three x plus one, three x plus one और नीचे I think two x square plus कुछ होगा तो मैंने स्पेस छोड़ दिया, एक्स प्लस वन यही था, ठीक है। सो आई इंटीग्रल डी एक्स। तो देखिए अब हम वही अपना जुगाड़ू सिस्टम तैयार करेंगे। हमने डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव रफ में देखा तो क्या आ रहा है, फोर एक्स प्लस वन आ रहा है, है ना। लेकिन यहाँ तो एक्स के मल्टीपल में थ्री है, फोर तो नहीं है। तो सबसे पहले हमें इसको निहत्था करना पड़ेगा, ठीक है, तभी हम इसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, थ्री कॉमन ले लिया, तो ये बन गया x plus one by three, ठीक है। डिनोमिनेटर तब तक के लिए सेम जब तक न्यूमरेटर में एडिट का काम नहीं हो जाता है, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, इस x को फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए हमने x को फोर से मल्टीप्लाई किया है, सिर्फ x को नहीं न्यूमरेटर को फोर से मल्टीप्लाई किया, तो वन बाई थ्री भी होगा, सबको करना है, पार्शियलिटी नहीं करनी है, तो फोर से डिवाइड भी कर दिया हमने, है ना। न्यूमरेटर में फोर मल्टीप्लाई किया तो डिवाइड भी कर दिया, वही प्रोसेस, और फिर से डिनोमिनेटर सेम। अब इसमें है प्लस वन, तो ऐसा करते हैं कि वन ऐड कर देते हैं और वन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक है, minus one plus four by three हमारे पास था ही, तो two x square plus x plus one d x. So अब ये देखिए, अब हमें क्या करना है, इस फोर एक्स जो डेरिवेटिव बन गया उसके नीचे अलग करना है ताकि यहाँ पर हम लॉग की वो प्रॉपर्टी लगा सकें, है ना। और ये कांस्टेंट क्या बच गया, minus one plus four by three, तो इसको कंबाइन करेंगे तो कितना बच रहा है हमारे पास, वन बाई थ्री, है ना। तो इस प्लस वन बाई थ्री के साथ अलग करेंगे, लेकिन एक बाहर थ्री बाई फोर भी था और एक ये वन बाई थ्री भी आ जाएगा, तो न्यूमरेटर में हमारे पास सिर्फ क्या बच रहा है, वन, और डिनोमिनेटर में अब हम क्या करेंगे, कंप्लीट स्क्वायर मेथड अप्लाई कर देंगे, ठीक है। सो इधर तो क्या बन जाएगा, three by four log of function, यानी कि two x square plus x plus one, and यहाँ कुछ कैंसिल हो रहा है तो वन बाई फोर बचा। लेकिन अब क्योंकि हमें कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगाना है, तो आपने नोटिस किया भाई एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन नहीं है, टू है उसके साथ में, तो इस टू को हमें कॉमन लेना पड़ेगा। हमने टू कॉमन लिया तो ये बन गया x square plus one by two x plus one by two and d x. Clear? So फिर से थ्री बाई फोर, ये टर्म तो अब साथ चलेगी, ये बन गया वन बाई एट। अब हमें क्या करना है, X square plus one by two x. तो देखिए वन बाई टू यानी कि एक्स का जो कोफिशिएंट है उसका हाफ करें तो हाफ का मतलब बताया था ना वन बाई टू से मल्टीप्लाई करना, जो कि कितना हो गया वन बाई फोर। तो हमें क्या करना है, वन बाई फोर के स्क्वायर से ऐड करना है एंड then सब्ट्रैक्ट भी करना है, और एक प्लस का वन बाई टू ऑलरेडी हमारे पास बचा हुआ है, ठीक है, डी एक्स। सो फिर से थ्री बाई फोर, ये same, one by eight same. अब हमें इनको पैक करना है। सो ये तो बन जाएगा x plus one by four का स्क्वायर, और यहाँ इन दोनों को आप कंबाइन करें तो देखिए एलसीएम कितना आ गया सिक्सटीन, तो ऊपर बन गया माइनस वन प्लस एट यानी कि सेवन बाई सिक्सटीन, है ना। सो प्लस का बच रहा है तो seven by sixteen, one d x. अब इस सेवन बाई सिक्सटीन को हम किसका स्क्वायर लिख सकते हैं, अब हमें वो करना है। सो इसको स्क्वायर की फॉर्म में लिख लेते हैं। क्या है, x plus one by four square plus root seven by four का स्क्वायर। तो ये किसका पैटर्न बन गया, ये फिर से हमारे पास टेन इनवर्स का बन गया है ना। क्या होता है, वन अपॉन कांस्टेंट, तो constant root seven by four, by four ऊपर आ गया, and tan inverse variable part upon constant part, है ना, प्लस सी। अब इसको लिख लेते हैं, क्या था, log of I think two x square plus x plus one था, है ना, एंड प्लस यहाँ चार से आठ आपस में कैंसिल हो जाएगा तो क्या बच जाएगा, टू बच जाएगा, और रूट सेवन पहले से ही है, है ना, और ये न्यूमरेटर में एलसीएम लें तो एलसीएम कितना आ रहा है फोर, तो ये बन गया फोर एक्स प्लस वन, तो वो एलसीएम डिनोमिनेटर के फोर से कैंसिल हो जाएगा, प्लस सी बचा, ये आ गया हमारा आंसर। तो इसी के साथ हो गया हमारा सेकंड पार्ट ख़त्म। चलिए फटाफट थर्ड करते हैं। क्या है, कहाँ गया भाई, हाँ वन माइनस थ्री एक्स है, कोई बात नहीं, and then three x plus square plus four x plus two है, okay one minus three x and नीचे है three x square plus four x plus two and d x, है ना। तो यहाँ पर फिर से हम क्या करें, इसका डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव देख लेते हैं, क्या बनेगा, सिक्स एक्स प्लस फोर बनेगा, है ना। तो अभी देखिए हमारे पास थ्री एक्स तो ऑलरेडी है, इसको बस दो देना है और इससे माइनस छीन लेना है, है ना। तो ऐसा कर लेते हैं, इससे हमने माइनस तो छीन लिया, या यूँ करिए हमने इसको माइनस दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो उससे ये होगा माइनस दो से डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो माइनस दो से जब हमने इसको मल्टीप्लाई किया तो ये क्या बन गया, छः एक्स, और वन को किया तो ये माइनस टू बन गया। समझ रहे हैं, हमें तो वो तैयार करना है पैटर्न, तो उसके लिए आपका दिमाग, आपकी क्रिएटिविटी चाहिए कि आप उसमें कम से कम काम में कैसे एग्जैक्ट वो पैटर्न बना सकते हैं। डिनोमिनेटर फिर से सेम, उसमें कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन ये चलिए माइनस को तो मैं ऊपर ले आता हूँ। सिक्स एक्स के प्लस में फोर है तो मैंने उसको फोर ऐड किया और फोर सब्ट्रैक्ट भी कर दिया, है ना। फिर से डिनोमिनेटर सेम, तो हमने नोटिस किया भाई डेरिवेटिव तो हो गया तैयार। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको सेपरेट करना है। So six x plus four के नीचे डेरिवेटिव अलग हो गया, है ना, और यहाँ क्या बचा माइनस सिक्स, और एक माइनस का वन बाई टू पहले से ही है, तो दो माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे प्लस, है ना, वन बाई टू, और वो सिक्स मैंने बाहर लिख लिया ताकि न्यूमरेटर में हमारे पास सिर्फ वन नज़र आए। So three x square plus four x plus two d x, तो यहाँ हमारे पास क्या बच गया वन बाई टू, यहाँ फिर से वही बन गया log of three x square plus four x plus two, और यहाँ बन गया हमारे पास थ्री, छः को दो से डिवाइड कर दिया। लेकिन अब ये देखिए कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगाएंगे तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट तो कुछ एक्स्ट्रा है, तो हमें वो तीन छीनना पड़ेगा इससे। तो यहाँ पर क्या बन गया, तीन छीनते ही ये बन गया एक्स स्क्वायर, और फोर के पास नहीं था तो उसको डिवाइड कर दिया, टू के पास भी नहीं था थ्री तो उसको भी डिवाइड कर दिया डी एक्स। अब कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगाएं, माइनस वन बाई टू ये सेम, यहाँ हमारे पास अब हमें क्या करना है, x square same plus four by three x same, so four by three का हाफ टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री का स्क्वायर हमने ऐड किया और ये देखिए सब्ट्रैक्ट भी कर दिया, और टू बाई थ्री एक पहले से ही है, है ना, d x. So minus one by two ये सेम, अब इसको हमें रैप करना वापस से, गिफ्ट रैप कर देते हैं इसको, है ना। सो बन जाएगा x plus two by three का स्क्वायर, और इनको कंबाइन करें तो देखिए इनका एलसीएम कितना आ रहा है नाइन, तो यहाँ क्या बन गया माइनस फोर, और ये क्या बन जाएगा सिक्स, है ना। तो हमारे पास कितना आ गया two by nine. So two by nine को हम क्या लिख सकते हैं, रूट टू बाई थ्री का स्क्वायर नहीं लिख सकते, है ना। तो अब यहाँ पे फिर से हमारे पास कोई पैटर्न बन गया, माइनस वन बाई टू ये सेम रूट, और यहाँ सॉरी मैंने इक्वल लगा दिया, प्लस फिर से टेन इनवर्स का ही बन रहा है, पता नहीं क्या सिचुएशन आ रही है, तो लगा देते हैं, हमें क्या जोर पड़ता है। तो ये बन जाएगा वन अपॉन कॉन्स्टेंट, यानी कि root two by three, by three ऊपर आ गया, और टेन इनवर्स वेरिएबल पार्ट अपॉन कांस्टेंट पार्ट, है ना, प्लस सी। अब इसकी जगह इसकी वैल्यू रख देते हैं, क्या है three x square plus four x plus two and plus three by root two तो है ही, एंड टेन इनवर्स, यहाँ एलसीएम कितना आ गया थ्री, तो ये बन गया थ्री एक्स प्लस टू और डिवाइड में रूट टू बच गया क्योंकि उसका डिनोमिनेटर तो एलसीएम ऊपर वाले एलसीएम से कट गया था, तो ये आ गया हमारा थर्ड पार्ट। क्लियर। चलिए नेक्स्ट करते हैं, क्या है टू एक्स। खैर अब तो हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना, अब तो हमें आदत पड़ गई है, तो फटाफट अब कंप्लीट करते हैं। देखिए टू एक्स प्लस वन और नीचे हमारे पास क्या है, देखिए नीचे वाले पार्ट को मैं ऐसे लिख लूँ, minus x square minus four x plus eighteen. मैंने बस हायर डिग्री की टर्म को पहले लिख लिया, उससे तो क्या फ़र्क पड़ेगा, है ना। सो अभी देखिए डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव देखिए क्या होगा, माइनस का टू एक्स और माइनस का फोर होगा, जबकि हमारे पास टू एक्स तो ऑलरेडी है, बस इसको माइनस देने की ज़रूरत है, है ना। तो हमने क्या किया, माइनस से मल्टीप्लाई करवा दिया और एक माइनस हमने बाहर भी रख दिया, ठीक है। या एक काम और भी कर सकते थे क्या, ये देखिए एक और चीज़ ट्राई करते हैं, हमने नीचे से माइनस कॉमन ले लिया और वो बाहर डाल दिया, उससे देखिए अपोजिट साइन के हो गए। इससे आपका जो आंसर होगा वो लिटिल बिट हल्का सा चेंज सा नज़र आएगा, पर घबराने की बात नहीं है, सब सही ही है, ठीक है। सो अभी देखिए इसका डेरिवेटिव करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस और ये बन जाएगा प्लस, है ना, यानी कि टू एक्स प्लस फोर। तो देखिए आपके पास ऑलरेडी टू एक्स तो है ही, फोर और ऐड करना है, तो आप ऐसे कर ऐसे भी सोच सकते हैं। देखिए एक तो आपके पास ऑलरेडी है, है ना, आप ये कर सकते हैं कि तीन जोड़ दिया तीन घटा दिया, या आपको डायरेक्टली अगले स्टेप पे जाना है तो फोर ऐड और फोर सब्ट्रैक्ट भी कर दिया, ठीक है। नीचे वाला सेम, अब वही सेपरेशन का काम कर दें तो देखिए टू एक्स प्लस फोर के नीचे डिनोमिनेटर सेपरेट हो गया डी एक्स, और फिर एक ये माइनस तो ये वाला है, ठीक है, और four minus four plus one minus three, तो वो माइनस एक और आ गया प्लस हो गया थ्री, और यहाँ पर ये as it is, clear d x. तो यहाँ क्या बन गया, लॉग ऑफ फंक्शन, और अब यहाँ हमें क्या करना है, कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगाना है। सो देखिए x square square four x, तो फोर का हाफ टू, तो टू का स्क्वायर ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दिया, और माइनस एटीन पहले से ही था डी एक्स। सो फिर से ये सेम यहाँ ये कैसा स्ट्रक्चर बन गया, ये स्ट्रक्चर बन गया x प्लस टू का स्क्वायर और माइनस ये कितना बन गया ट्वेंटी टू, है ना। सो ट्वेंटी टू को क्या लिख सकते हैं, रूट ट्वेंटी टू का स्क्वायर लिखा जा सकता है, है ना। और तो कुछ नहीं कर सकते थे हम इसमें, तो हमने इसको रूट ट्वेंटी टू बना दिया। तो अब ये किसका पैटर्न बन गया, ये पैटर्न बन गया लॉग का, ठीक है। तो ये चलिए अब लिख ही देते हैं, x square plus four x minus eighteen plus three, और ये लॉग का होता है one upon two a, a क्या है twenty two, root twenty two, और ये हो गया log of variable part minus constant part and divided by variable part. या वेरिएबल पार्ट ऊपर पॉजिटिव आता है, ये प्लीज़ एक बार कंफर्म करता हूँ मैं, रुको वेट करो। नहीं बिल्कुल सही है, और डिनोमिनेटर में variable part plus constant part, तो ये बिल्कुल सही है, not to worry and see. इससे ज़्यादा हम इसका और कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अब ये जो स्टार्टिंग में हमने डिनोमिनेटर से माइनस कॉमन ले लिया था उसकी वजह से हो सकता है आपको हल्का सा इसमें चेंज देखने को मिल जाए, बट नॉट टू वरी, ये भी बिल्कुल सही है। ओके चलिए नेक्स्ट करते हैं, क्या है x plus two two six five, okay x plus two two six five d x. तो देखिए डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव देखें तो क्या आएगा, फोर एक्स प्लस सिक्स आएगा, है ना। तो इसको फोर से हमने डिवाइड भी कर दिया और फोर से मल्टीप्लाई भी कर देते, तो ये बन गया फोर एक्स प्लस एट, और यहाँ two x square plus six x plus five है ही, और डी एक्स। तो देखिए फोर एक्स के प्लस में सिक्स चाहिए, तो प्लस में एट है, उस एट में से इसको सिक्स दे दो, है ना। तो एट को हम सिक्स प्लस टू लिख सकते हैं, हमें एक्स्ट्रा कुछ अपनी तरफ से ऐड सब्ट्रैक्ट नहीं करना पड़ा, हमारे पास था वो कांस्टेंट पार्ट तो हमने उसको दे दिया। तो अब सिंपली वही काम करते हैं, डेरिवेटिव के नीचे फंक्शन अलग सेपरेट कर दिया, ये देखिए, है ना, और कांस्टेंट टू के नीचे अलग कर दिया, two x square plus six x plus five and d x. So अब इसका डेरिवेट सॉरी integration करें तो क्या जाएगा, लॉग ऑफ वही function six x plus five और प्लस यहाँ क्या बच जाएगा वन बाई टू। लेकिन अब देखिए कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगाएंगे तो हमारे पास एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट बाहर लेना पड़ेगा, तो क्या आ जाएगा वन बाई टू एक और बाहर आ गया, तो अंदर क्या बचा x square plus three x plus five by two and d x, है ना। सो ये आ गया वन बाई फोर, ये as it is one by four. अब हमें अपनी तरफ से कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट करना है, तो देखिए थ्री एक्स सेम, थ्री का हाफ क्या हो जाएगा थ्री बाई टू का स्क्वायर ऐड एंड सब्ट्रैक्ट करना है, and five by two already है, सो वन और d x as it is, so one by four ये फिर से सेम, सो वन बाई फोर इसको हम लिख सकते हैं, क्या लिखा जा सकता है x plus three by two का होल स्क्वायर, है ना। और यहाँ ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये तो बन जाएगा टेन बाई फोर, तो ये आ गया वन बाई फोर, और वन बाई फोर को हम वन बाई टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिखा जा सकता है। ये आ गया डी एक्स, है ना। ओके सो एक सेकेंड, ठीक है, चलिए आगे करते हैं। तो किसका पैटर्न बन गया ये, ये बन गया हमारे पास फिर से टेन इनवर्स का, क्योंकि one upon constant square plus variable square यही है, जो कि क्या होता है वन अपॉन ए, और ए क्या है वन बाय टू, तो ये ऐसा बन जाएगा, और tan inverse variable part divided by constant part and plus c. तो फाइनली आंसर लिख दें, क्या आ गया log of two x square plus six x plus five and plus यहाँ फोर और हाफ आपस में मतलब कैंसिल हो गया, हाफ बन जाएगा, और ये आ गया टेन इनवर्स, न्यूमरेटर का एलसीएम ले तो ये टू आ गया, तो टू एक्स प्लस थ्री और डिनोमिनेटर का टू कैंसिल तो वन बचा। अब डिनोमिनेटर में वन आप दिखाएं या ना दिखाएं कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आ गया हमारा फिफ्थ पार्ट। चलिए लास्ट पार्ट करते हैं, काफ़ी लंबे क्वेश्चन थे थर्ड के, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या था। D x x plus two root, root के अंदर है एक्स प्लस थ्री, ओके। तो देखिए मेनली मैं स्टार्टिंग से बोलता आ रहा हूँ, जो दिक्कत देता है उसी को टी मान लो। तो हालांकि इन्होंने हिंट भी दे रखा है, लेकिन हिंट में थोड़ा सा चेंज करके दे रखा है, तो मैं यहाँ से इसको लेकर चलूँगा, देखिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, रूट के अंदर जो x प्लस थ्री है ना, उस कंप्लीट को टी मान लूँगा। सो एक्स प्लस टू और उसके मल्टीपल में है root of x plus three, ऊपर सिर्फ डी एक्स था। सो, मैं क्या करता हूँ, जो प्रॉब्लम दे रहा है मेरे को तो यही प्रॉब्लम दे रहा है रूट, तो मैंने इसी को टी मान लिया। अब बेसिकली देखिए ये तो टी में बदल जाएगा, ये भी किसी तरह से टी में बदल जाएगा, तो इस एक्स का क्या करें, तो वो एक्स की वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे। तो ऐसा करते हैं, पहले हम स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर दें, या एक्स प्लस थ्री हो जाएगा और ये हो जाएगा टी स्क्वेयर, और फिर एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल लेते हैं जो कि क्या बन जाएगी टी स्क्वेयर माइनस थ्री। ठीक है, अब कर देते हैं डेरिवेटिव, तो एक्स का डी एक्स, टी स्क्वेयर का टू टी और डी टी, थ्री का जीरो हो जाएगा। तो अब देखिए आई दोबारा से किस में कन्वर्ट हो गया, नीचे x की जगह क्या आ गया t square minus three plus two as it is, और रूट की जगह क्या आ गया टी, और ऊपर डी एक्स की जगह क्या आ गया टू टी डी टी, है ना। यानी कि अब हमें नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर बनाना है, तो क्या करें, देखिए नीचे वाले का डेरिवेटिव क्या आ रहा है, टी स्क्वेयर का टू टी और टू टी का टू, माइनस थ्री तो कांस्टेंट है वो जीरो हो जाएगा, है ना। सो नीचे वाला तो मैं एज इट इज़ रख लेता हूँ, बस आगे पीछे लिख लेता हूँ पैटर्न में। तो देखिए टू टी तो ऑलरेडी था, तो हमने क्या किया, दो ऐड और दो सब्ट्रैक्ट भी कर दिया, क्लियर। अब two t plus, sorry t बोल रहा हूँ लेकिन लिख एक्स रहा हूँ पता नहीं, so two t plus two के नीचे फंक्शन सेपरेट कर दिया यानी डिनोमिनेटर, और माइनस के टू के नीचे अलग सेपरेट कर देते हैं, ठीक है। T square plus two t minus three and d t, फिर से मैंने डी एक्स लिखा, एक्चुअल में डी एक्स लिखने की बस इतनी आदत हो गई है कि कुछ भी सोच लें लेकिन एक्स ही लिखा जाता है। सो, यहाँ तो क्या हो गया, यहाँ तो लॉग की प्रॉपर्टी लग गई, log of t square plus two t minus three, है ना। और एक गलती आई थिंक मैं करता आ रहा हूँ क्या, देखिए integration यहाँ से स्टार्ट हो चुका है तो हमें यहीं से सी जो है वो कंटिन्यू करना चाहिए, ठीक है। ऊपर के भी सभी पार्ट्स में आप ये कर लेना, जैसे मान लीजिए दो अलग अलग पार्ट हैं, उनमें से एक पार्ट का integration हम कर चुके हैं तो उसके नाम का भी तो कोई कांस्टेंट आएगा, है ना। तो जब दूसरे का integration होगा तो उसके नाम का कांस्टेंट आपस में ये मर्ज हो जाएंगे, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना। यहाँ मैं अब कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगा रहा हूँ। सो टी स्क्वायर का कोफिशिएंट तो ऑलरेडी वन है, सो टी का कोफिशिएंट टू, तो टू का हाफ वन, वन का स्क्वायर ऐड और सब्ट्रैक्ट हमने कर दिया है, ठीक है। सी उसके नाम का हमारे पास आ गया है। ये as it is minus two, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये लिखा जा सकता है टी प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस फोर है, और फोर को हम क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर डी टी, है ना, प्लस सी। तो ये फिर से हमारे पास किसका पैटर्न बन गया, ये पैटर्न बन गया है लॉग का। अभी अभी थोड़ी देर पहले हम करके आए हैं। क्या होता है, वन अपॉन टू ए, और ए क्या अपना टू है, है ना, और ये होता है log of variable part minus constant part divided by variable part plus constant part plus एक सी पहले से ही था। तो अब t की जगह वापस से t की वैल्यू रख दें। हमने t किसको माना था, हमने t माना था root of x plus three को, और टी स्क्वायर किसके इक्वल है, x प्लस थ्री के। तो देखिए टी स्क्वायर की जगह हम लिख देते हैं x प्लस थ्री और two time of root t की जगह root of x plus three minus three as it is, ये माइनस थ्री और प्लस थ्री तो कैंसिल हो जाएंगे, है ना। माइनस यहाँ से हमारे पास क्या बच गया, वन बाई टू, और यहाँ ये देखिए टी की जगह root of x plus three रखा और ये वन माइनस टू क्या बच गया, माइनस वन। ऐसे ही नीचे टी की जगह एक्स प्लस थ्री लिखा और वन प्लस टू क्या बन गया, प्लस थ्री बन गया। क्लियर? तो ये हो गया। अब बस फाइनली आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, क्योंकि वो बीच में से तीन हट गया ना, ठीक है, माइनस वन बाई टू ये एज इट इज़। तो ये था हमारा थर्ड क्वेश्चन। सो होपफुली आपको इस थर्ड क्वेश्चन के छः के छः पार्ट जो हैं वो समझ आए होंगे। ओके, सो कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फोर्थ क्वेश्चन के साथ।